सो, आप लोगों के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे कि Painting Practical में Marks कैसे मिलते हैं और हमारे full marks कैसे आ सकते हैं। तो आज हम उससे रिलेटेड बात करेंगे इस वीडियो में। This is me Ziaul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. So practical में Marks फुल कैसे लाए जा सकते हैं इसकी हम बात करेंगे और ख़ास तौर से हम बात करेंगे यहाँ पर Painting Practical की। और ये वैसे हर Practical में आपको लागू होती है ये बात, जो भी हम जिस टॉपिक पर भी हम बात करने जा रहे हैं, जो जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बच्चे कहते हैं कि सर हम 70 Marks कैसे लेकर के आएँ, तो 70 Marks आपको full out of full marks लाने के दो तीन तरीके हैं। जैसे कि फर्स्ट वन है, जब आप Practical दोगे और जो आपका प्रोजेक्ट वर्क हुआ है, तो प्रोजेक्ट वर्क यार आप खुद से करें तो ज़्यादा ठीक है, क्योंकि वो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और फिर आप जब Practical में जब कर रहे होंगे तो आप ईज़िली कर पाओगे। आप Painting की बात करें तो Painting यार तुम लोग अगर फ़ाइल किसी और से बनवा रहे हो, जैसे कि मेरे पास भी बहुत सारे मैसेज आते हैं कि सर हमारी फ़ाइल बनाने में हेल्प कर दीजिए, मैं हेल्प कर दूंगा, मैं बना दूंगा, लेकिन मैं मैं किसी की बनाता नहीं हूँ वैसे, लेकिन मैं मैं बना दूंगा तो मतलब यह है कि आप दूसरे बंदे से अगर आप कुछ बनवा रहे हैं तो यार आपकी बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं हुई है उसमें, उसका मतलब तो आप जो Practical होगा तो आप कैसे करेंगे, आपकी फ़ाइल बिल्कुल अलग प्रोफाइल दिखा रही होगी आपकी कि आप बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, आप बहुत अच्छे ड्राइंग है आपकी, लेकिन जब वो जो Practical वर्क होगा, Practical में तो आपका जो जहाँ से आपने बनवाया है बाहर से वो नहीं आ सकता है आपके Practical देने के लिए, Practical में Painting करने के लिए, तो यार वहाँ तो आपको खुद ही करनी होगी। तो उसके लिए प्रैक्टिस अगर आपने उसमें की होती प्रोजेक्ट वर्क में तो आप वहाँ पर आराम से बना सकते थे। अब बात आती है वाइवा की, तो वाइवा भी होता है यार, अब लेकिन इतना इतना कठिन सवाल नहीं पूछे जाते उसमें, इतने हार्ड क्वेश्चंस नहीं होते। सिर्फ क्वेश्चंस जो होते हैं वो रिलेटेड होते हैं आपके हिस्ट्री से, जो कि आपकी Painting हिस्ट्री है उसमें थोड़े बहुत जो जो मल्टीपल क्वेश्चंस होते हैं वही उस टाइप के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, या फिर बेसिक्स ऑफ आर्ट के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, आर्ट के बेसिक्स पूछ लिए जाते हैं। उसके लिए हम अलग से एक वीडियो सेपरेट बनाएंगे तो वो आप देख सकते हैं। और वैसे अगर आपको कुछ भी रिलेटेड Painting से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक चेक कर सकते हैं, हर वीडियो का लिंक वहाँ पर दे रखा है तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं। किसी भी हर टॉपिक पे हमने वीडियो बना रखी है। सो और जो वाइवा की वीडियो है वो भी हम बना देंगे। तो वाइवा कैसे होता है? वाइवा यार उसमें ये बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन वाइवा में जब आपके क्या-क्या चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण हैं और इम्पोर्टेंट हैं आपको जाननी, तो यार सबसे पहले तो बात है कि आप जब वाइवा देने जा रहे हो तो आपको विश करना है, मिनी कम से कम विश करना है आपको। जो टीचर है वहाँ पर आप जाके ऐसे ही नहीं खड़े हो जाएंगे या ऐसे ही चेयर खींच के नहीं बैठ जाएंगे उसमें, क्योंकि सब कुछ देखा जाता है आपका, आपका बोलने का स्टाइल देखा जाता है। आप जाके बैठ गए और कह रहे हो जी सर पूछ लो यार, कोई भी पूछ लो आज आप, और ऐसे मतलब अपना पोस्चर जो है वो ऐसे नहीं रखा है, और या फिर आप उसके बेंच पे जो भी टेबल है उसके पे कोहनी रख के बैठ गए, हाँ जी सर पूछ लो सर, अब हमें पता है, सब पता है भाई, सब पता है, बता देंगे। सर ने पूछ लिया साला out of question, out of syllabus question पूछ लिया, फिर कहाँ से बताओगे सर। अब ऐसा थोड़ी ना है कि यार कोई भी तुम्हारे लेवल का थोड़ी ना आ रहा है उठ के, उसको सब कुछ पता होगा भाई, एक्सटर्नल एग्जामिनर जो है वो पढ़ा लिखा है। तो भाई ऐसा कुछ ना, आराम से जान, जाना है और उनको गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून जो भी टाइम हो रहा होगा आपको विश करना है। एंड फिर उसके बाद आपको वहाँ पर खड़े हो जाना है जा कर के, तो वो टीचर आपको खुद बैठने के लिए कहेगा, तो आप बैठ जाइएगा। और बैठने के बाद आप उनको प्रेजेंट करेंगे जो भी आपके पास वर्क है, ठीक है, जो भी आपने वर्क किया है और जो आप उस टाइम पर कर रहे हो Practical वहाँ पर जो हो रहा होगा, तो वो जब आप वर्क करें दिखाएंगे उनको, तो वो आपका यार बहुत अच्छा वर्क होगा, तो वो आप देख के खुद ही इम्प्रेस हो जाएगा। First impression is the last impression होता है, तो इसीलिए आपका अगर वर्क बहुत अच्छा होगा तो वो वैसे इम्प्रेस हो जाएगा, आपसे एक दो सवाल पूछेगा। एंड और आपका जब आप जब सामने बैठेंगे तो थोड़ा यार थोड़ा स्माइल रहना चाहिए चेहरे पे आपके, ऐसा भी नहीं कि हंस रहे हो हा हा ही हो, ऐसा भी नहीं है यार, फिर तो वो बेइज्जती वाला हो जाएगा। तो इसलिए आपको स्माइल रखना है छोटा सा अपने फेस पे, और जो भी वो क्वेश्चन कर रहा है उसकी आप आंसर दे सकते हैं, या अगर आंसर्स नहीं आते हैं आपको तो यार आप आ, सामने से कह सकते हो कि हमें नहीं पता है, या ऐसा नहीं है कि आप तुक्का मार रहे हो। तुक्का मारोगे तो सामने वाले को पता चल जाएगा, क्योंकि वो जो आपका एग्जामिनर है, जो एक्सटर्नल एग्जामिनर है या इंटरनल एग्जामिनर है, तो वो कहीं ना कहीं यार पढ़ा हुआ है और आपसे ज़्यादा ही जानता है कि भाई देखो आप लोगों को ना ज़्यादा टशन नहीं दिखाना है। जैसे कि आ, मैं अपने खुद के एक्सपीरियंसेस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जैसे कि मैं Practical लेने गया था तो एक एक लड़का था काफ़ी लंबा चौड़ा, एंड उसने क्या करा, वो अपनी शर्ट आउट करके एंड ये अपनी स्लीव्स ऊपर करके तब वो मेरे सामने आया। और तो उस ये जो इस चीज़ों का जो इम्पैक्ट होता है ना बहुत बुरा पड़ता है, तो वो मुझे ना देख के बिल्कुल सही नहीं लगा। और ऐसा तो कुछ नहीं है कि मैंने उसके Marks काट दिए, क्योंकि मैं कभी ऐसा करता नहीं हूँ कि मैं किसी चीज़ के लिए कोई किसी को Marks कम दे दूँ, लेकिन अपना जो आपका एटीट्यूड है, जो आपका व्यवहार है अपने टीचर के प्रति या फिर जो बाहर से एक्सटर्नल एग्जामिनर आ रहा है उसके प्रति, तो यार वो थोड़ा आपको सुधारना पड़ेगा। आप चाहे घर के बाहर और स्कूल के बाहर जितने भी दबंग हो, जितने भी आप एटीट्यूड वाले हो, तो वो उनके लिए रखो जो आपके दोस्त हैं, अपनी गर्लफ्रेंड है या बॉयफ्रेंड है, तो उसके लिए भाई अपना एटीट्यूड रखो और टीचर को मत दिखाओ। तो ये चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। आपको बहुत ज़्यादा पोलाइट पोलाइट रहना है और स्माइल आपके फेस पे होनी चाहिए। जो Marks होते हैं आपके Practical के, वो सिर्फ एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं देता है। एक्सटर्नल एग्जामिनर होता है जो बाहर से आता है, जो टीचर आपका Practical लेने, और इंटरनल एग्जामिनर होता है जो आपका खुद का टीचर है, जो भी पीजीटी या टीजीटी का आप टेंथ में या ट्वेल्थ में Practical दे रहे हैं तो वो जो आपका इंटरनल टीचर है वो एंड एक बाहर का टीचर दोनों ही आपके एग्जामिनर होंगे और वो उन दोनों की ही सहमति से जो भी आपको वर्क दिया जाएगा वो आपको करना होगा। और ऐसा नहीं है कि सब कुछ जो एक्सटर्नल एग्जामिनर है वही करेगा, लेकिन जो इंटरनल एग्जामिनर है वो वो दोनों मिल के आपको Marks देंगे। और इंटरनल एग्जामिनर कई बार क्या होता है कि वो इंटरनल एग्जामिनर के कुछ बच्चे ऐसे होते हैं बहुत अच्छे, मतलब जो वर्क है वो क्लास में तो बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन उनका जो वर्क है वो Practical टाइम पे थोड़ा ख़राब हो जाता है या फिर कलर गिर जाता है या कुछ हो जाता है। तो हमारा इंटरनल एग्जामिनर जो है कह देता है कि सर ये हमारा बहुत अच्छा बच्चा है, इसने बहुत अच्छी Painting की हुई है और इसका अब या तो ये घबरा गया है या फिर किसी वजह से ये ख़राब हो गया है, लेकिन ये बहुत अच्छी ड्राइंग करता है, Painting करता है। तो ऐसा भी हो सकता है और वो आपको full marks दिलवा सकता है। दूसरी बात है कि यार जो जो आपका Practical लेने आ रहा है एग्जामिनर, उसको भी पता है उसके जो स्कूल में है वो स्टूडेंट्स हैं कैसी ड्राइंग करते हैं, कैसी Painting करते हैं, तो उनका लेवल पता है, मतलब ट्वेल्थ क्लास का लेवल पता है उनको कि कैसी ड्राइंग करते हैं। अब कुछ केसेस में ऐसा होता है कि किस कुछ बच्चों की ड्राइंग बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, लेकिन वो समथिंग टेन परसेंट होते हैं जो क्लास में होते हैं जिनकी बहुत अच्छी ड्राइंग होती है, बाकी के सारे ऐसे ही होते हैं जिनका बस एवरेज होता है वर्क। तो सारे टीचर्स को पता है कि कैसा वर्क करते हैं। आप लोग ज़्यादा ही आउटस्टैंडिंग वर्क आप लेके जा रहे हैं तो उनको पता चल जाता है कि आपने ये बाहर से बनवाया है Painting, ये खुद से आपने बिल्कुल नहीं किया है। तो यार खुद से आप ज़्यादा से ज़्यादा ड्राइंग करें, ज़्यादा से ज़्यादा Painting करें, चाहे आप थोड़ी बहुत हेल्प ले सकते हैं, अपने टीचर की हेल्प ले सकते हैं। जब भी, भी आप पूछने जाओगे टीचर से मना थोड़ी ना कर देगा, अगर वो थोड़ा कुछ आपका रह जा रहा है, कुछ नहीं बन पा रहा है थोड़ा बहुत, तो वो टीचर आपको बता देगा कैसे करना है या फिर वो करके दिखा देगा कैसे करना है। तो ऐसा नहीं है कि टीचर नहीं बताते हैं, तो आप टीचर भी बताते हैं। लेकिन आप लोग साइंस के, कॉमर्स के स्टूडेंट हैं या फिर ह्यूमैनिटीज़ के हैं और आपके पास जो Painting सब्जेक्ट है वो आपने सिर्फ Marks गेन करने के लिए है, तो आपको थ्योरी तो पढ़ना ही है यार, क्योंकि अगर थ्योरी नहीं पढ़ोगे आपका एक बार ऐसा भी हो सकता है कि आपने थ्योरी पढ़ रखा है और आपने वाइवा, जब आपसे वाइवा लिया जा रहा है तो आपने सारे क्वेश्चंस के आंसर दे दिए हैं, तो भी जो एग्जामिनर है वो इंप्रेस हो जाएगा और आपको full marks मिल सकते हैं। तो ये कई सारी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। और आप वेल ग्रूम होने चाहिए, आपकी साफ़ सुथरी ड्रेस होनी चाहिए, वेल ड्रेस्ड होनी चाहिए, जो भी आपके स्कूल के वही आप ड्रेस पहने और प्रॉपर ड्रेस में आप होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने भी आउट कर रखा है और ये ऊपर आस्तीन चढ़ा रखे हैं जैसे कि आप जंग लड़ने जा रहे हो एंड ऑल। तो ये यार काफ़ी बैड इफेक्ट डालेगा आपके Marks पर, ये भी बैड इफेक्ट डाल सकता है। ये चीज़ें आपको यार ध्यान रखनी होंगी और फिर आप 70 आउट ऑफ 70 Marks ला सकते हैं इसमें। और जो इस बार Practical एग्ज़ाम होने वाला है वो लास्ट टाइम जैसा ही होगा, बस थोड़े प्रिकॉशंस के ध्यान रखना पड़ेगा कोविड नाइन्टीन के चलते, और नहीं तो जो जैसे होता है वैसे ही Practical होगा आपका। ये सर्कुलर आ चुका है CBSE का ग्यारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। और जो हमारा थ्योरी वाला पार्ट है उसमें आपको नाइन Marks लाने कंपलसरी होते हैं, उसमें भी आपको फेल नहीं होना है थ्योरी में भी। और इसमें तो आपको मिल ही जाएंगे 60, 70, 50, 50 प्लस Marks ही मिल जाते हैं, फिफ्टी टू सेवेंटी के बीच मिल जाएंगे आपको ईजिली। और 70 अगर आपकी ड्राइंग बहुत अच्छी है तो यार आपको कोई भी नहीं रोक सकता आपको 70 आउट ऑफ 70 Marks देने से। तो यार ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कोई क्वेश्चन है अब भी आपके माइंड में तो हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं यार, आप कमेंट कर सकते हैं। हमने WhatsApp नंबर भी दे रखा है अब तो, और थ्योरी के अगर आपको नोट्स हैं वो भी आप हमने अवेलेबल करवा दिए हैं। आप हमारा सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही, बस थोड़ा बहुत मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि अब तो हम यार जब तक आपका एग्ज़ाम होंगे तब तक हम कुछ ना कुछ वीडियो लाते ही रहेंगे जो कि आपके बेनिफिट ही होगा आपको वो वीडियो देख करके। और हम सोच रहे हैं कि कोई ऐसा एक वीडियो भी बनाएं जो कि सिर्फ एक ही वीडियो में आपको पूरा syllabus मिल जाए, वो पूरा आप एक घंटे में ऐसा तैयारी कर लें कि आपको सब thirty out of thirty Marks ले आएँ थ्योरी में, थ्योरी में, ठीक है। तो यार बस चलो मिलते हैं बाद में। Okay, bye bye, take care.